नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सितंबर तक तीस हजार नियुक्तियाँ कराने का निर्देश मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को विभिन्न विभागों में चल रही नियुक्ति प्रक्रिया की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को सितंबर के अंत तक विभिन्न विभागों में लगभग तीस हजार रिक्त पदों पर नियुक्ति पूरा कराने का लक्ष्य दिया है। उन्होंने कहा है कि सरकारी कार्यालयों में मानव संसाधन की कमी से सरकार द्वारा जनहित में संचालित योजनाओं पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, इसलिए सभी नियुक्तियाँ निर्धारित समय के अंदर पूरी हो ताकि ऐसी समस्या न आए। सीएम ने अधिकारियों को 5000 पुलिसकर्मी और पाँच सौ तिरासी उत्पाद सिपाही की नियुक्ति प्रक्रिया में भी तेजी लाने के लिए कहा है। बैठक में सीएम को बताया गया है कि पाँच सौ तिरासी उत्पाद सिपाही की दौड़ प्रक्रिया जुलाई 2024 और 5000 पुलिस बहाली की दौड़ प्रक्रिया 15 अगस्त तक पूरी कर ली जाएगी। बैठक में मुख्य सचिव एल खियागते, मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार, प्रधान सचिव गृह विभाग वंदना दादेल, डीजीपी अजय कुमार सिंह समेत कई अधिकारी मौजूद थे। बता दें, प्रधान सचिव पथ निर्माण विभाग सुनील कुमार, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष प्रशांत कुमार, नगर विकास सचिव Arwa Rajkamal, ADG headquarter R K Malik, ADG operation Sanjay Anand Latkar, IG Ranchi Akhilesh Jha भी उपस्थित थे। युवाओं के दम पर जीतेंगे झारखंड विधानसभा चुनाव, राजेश ठाकुर। झारखंड प्रदेश युवा कांग्रेस की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक मंगलवार को कांग्रेस भवन में हुई। युवा कांग्रेस अध्यक्ष अभिजीत राज की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, नवनियुक्त मंत्री दीपिका पांडे सिंह, डॉक्टर इरफान अंसारी और विधायक उमाशंकर अकेला शामिल हुए। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि हम युवा कांग्रेस के साथ खड़े हैं, आने वाले विधानसभा चुनाव में युवाओं के दम पर जीत दर्ज करेंगे। वहीं कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि मैं युवा कांग्रेस की ही प्रोडक्ट हूं, मेरी जीत में युवा कांग्रेस का अहम योगदान है। जो जिम्मेदारी दी गई है आने वाले दिनों में उसे बखूबी निभाऊंगी और युवा कांग्रेस के साथी को जहां मेरी जरूरत पड़ेगी वहां साथ खड़ी रहूंगी। झारखंड में ड्रॉप आउट बच्चे ओपन स्कूलिंग में लेंगे नामांकन। झारखंड में ड्रॉप आउट और आउट ऑफ स्कूल बच्चों का national institute of open schooling में नामांकन हो सकेगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। 15 से 18 साल के ऐसे बच्चे जिनकी पढ़ाई छूट गई है और वे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, वे एनआईओएस में नामांकन ले सकेंगे। वे 27 जुलाई शाम 5 बजे तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। वे अपनी इच्छा अनुसार तीसरी, पाँचवीं, आठवीं, दसवीं या बारहवीं की पढ़ाई पूरी करने के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकेंगे।
Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद 15 से 18 वर्ष के आउट ऑफ स्कूल और ड्रॉप आउट स्कूल के बच्चों की संख्या जुटा रही है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने ऐसे बच्चों और उनके अभिभावकों से अपील किया है कि जो बच्चे विद्यालय से बाहर रह गए हैं या ड्रॉप आउट हैं, वे फिर से अपनी पढ़ाई आरंभ करें और उन्हें पूरा करें। Jharkhand के मनरेगा कर्मियों के मानदेय में पंद्रह दिनों के अंदर होगी वृद्धि। ग्रामीण विकास सचिव के श्रीनिवासन ने मनरेगा कर्मियों को ग्रेड पे सुनिश्चित करने के साथ ही साठ साल तक सेवा और बीमा जैसे मुद्दों पर सकारात्मक पहल करने का भरोसा दिलाया। Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के प्रदेश कमेटी का प्रतिनिधिमंडल मनरेगा आयुक्त के बुलावे पर उनके ग्रामीण विकास विभाग में वार्ता के लिए पहुंचा था। संघ के अनुसार सचिव ने उन्हें भरोसा दिलाया है कि मणिपुर की तर्ज पर ग्रेड पे की संचिका अविलंब तैयार करने का निर्देश दे दिया गया है। वहीं आंगनबाड़ी कर्मियों एवं पारा शिक्षकों के समान अनुकंपा पर नौकरी का प्रावधान करने के लिए संचिका बढ़ाने को कहा गया है। जयराम महतो की पार्टी का टिकट के लिए देना होगा इंटरव्यू। इस बार लोकसभा चुनाव में अपनी दमदार उपस्थिति दर्ज कराने वाली पार्टी झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति ने विधानसभा चुनाव की तैयारी तेज कर दी है। राज्य की इक्यासी में 50 से ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी है। लोकसभा चुनाव में जेबीकेएसएस के प्रदर्शन को देखते हुए विधानसभा चुनाव के टिकट के दावेदारों की संख्या में काफ़ी वृद्धि हुई है। इसके मद्देनजर जेबीकेएसएस सुप्रीमो जयराम महतो ने टिकट के लिए मापदंड तय किए हैं। इसी बीच जेबीकेएसएस की धनबाद कमेटी का विस्तार करने का निर्णय लिया है। इसे लेकर 10 जुलाई को गीता रानी पैलेस भोला टांड में बैठक होगी। बता दें, बैठक में सभी उम्मीदवार को अपना अपना बायोडाटा लेकर पहुंचने का निर्देश दिया है। महिला अभ्यर्थी को भी बुलाया गया है। हजारीबाग में होमगार्ड के घर से पाँच लाख के जेवर की चोरी। हजारीबाग जिले के बड़कागांव थाना क्षेत्र के हरली बेला बेलतौल निवासी होमगार्ड के जवान विजय कुमार पांडे के घर से करीब पाँच लाख रुपए के जेवर, एक लाख पंद्रह हजार रुपये कैश और जमीन के कागजात की चोरी हो गई है। इस संबंध में होमगार्ड के जवान विजय कुमार पांडे के पुत्र विवेक कुमार पांडे के आवेदन पर बड़कागांव थाने में मामला दर्ज किया गया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। बता दें, हजारीबाग जिले के बड़कागांव थाने में दर्ज मामले के अनुसार सोने की मंगटीका, नथिया, गले के हार, कान की बाली, कंगना, चांदी का पायल, बिछिया, कमरधनी सहित लगभग पाँच लाख के जेवरात और एक लाख पंद्रह हजार रुपये नकद, एक मोबाइल, करीब तीस हजार रुपये के पीतल के बर्तन और जमीन संबंधी कागजात समेत अन्य चोरी हो गई है।
कोल्हान बंद के दौरान माओवादी कर सकते हैं उपद्रव। नक्सलियों ने 10 जुलाई को कोल्हान प्रमंडल बंद बुलाया है। इसे देखते हुए पुलिस मुख्यालय की ओर से अलर्ट जारी किया गया है। खुफिया विभाग को सूचना मिली है कि बंद के दौरान नक्सली अपने प्रभाव वाले क्षेत्र में रेलवे ट्रैक, सरकारी संपत्तियां या निर्माण कार्य स्थल पर हमला कर सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा सकते हैं। डीजीपी अजय कुमार सिंह ने कहा है कि सुरक्षा को लेकर अलर्ट किया गया है। नक्सलियों की गतिविधियों पर निगरानी रखने का भी निर्देश दिया गया है ताकि नक्सली अपने किसी मंसूबे में सफल नहीं हो। उन्होंने कहा है कि जैसे जैसे नक्सलियों की संख्या घट रही है, वे अपनी उपस्थिति को दिखाने के लिए बंद बुलाते हैं। Jharkhand में स्कूल के रिकॉर्ड से मैच नहीं हो रहे 24 लाख बच्चों के आधार। राज्य के बच्चों के आधार कार्ड व स्कूल के रिकॉर्ड में एक रूपता नहीं है। भारत सरकार ने you dash के माध्यम से बच्चों की जानकारी मांगी है। स्कूलों द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य के चौबीस लाख पैंतालीस हजार तैंतीस बच्चों का आधार वैलिडेशन फेल है। इसके अलावा स्कूलों ने नौ लाख पच्चीस हज़ार ग्यारह बच्चों का आधार वैलिडेशन ही नहीं किया। वहीं दूसरी ओर ग्यारह लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ चालीस बच्चों के आधार की जानकारी स्कूलों ने नहीं दी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे गंभीरता से लिया है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव ने इस संबंध में सभी जिलों को दिशा निर्देश दिया है। स्कूलों को कैंप लगाकर बच्चों का आधार कार्ड बनवाने व उसमें आवश्यक संशोधन करने को कहा है। स्कूलों को अगले एक माह में साढ़े तीन लाख बच्चों का आधार कार्ड बनाने का लक्ष्य दिया गया है। पलामू में हेलमेट गिरोह के आठ गिरफ्तार। रांची जगन्नाथपुर थाना की पुलिस ने बिरसा चौक स्थित डीपी ज्वेलर्स दुकान में हुए लूटकांड का खुलासा करते हुए पलामू के हेलमेट गिरोह के आठ अपराधियों को गिरफ्तार किया है। अपराधियों ने डीपी ज्वेलर्स से डेढ़ करोड़ रुपए के जेवरात और अढ़ाई लाख रुपए नकद लूटा था। इस दौरान अपराधियों ने गोली चलाकर संचालक और उसके मित्र को जख्मी कर दिया था। गिरफ्तार अपराधियों में पलामू निवासी विकास उर्फ विक्की कुमार, शशि भूषण प्रसाद उर्फ पिट्टू, विवेक कुमार, पंकज कुमार शर्मा, अभिरंजन कुमार सिंह, गढ़वा निवासी मुकेश कुमार, सूरज कुमार विश्वकर्मा और पलामू निवासी रितेश वर्मा शामिल हैं। इनके पास से 8.50 किलोग्राम चांदी, 420 ग्राम सोना, इक्यानवे हजार नगद, तीन कट्टा, दो पिस्टल, 24 कारतूस, दो रामपुरी चाकू सहित अन्य सामान बरामद किया गया है। Jharkhand में बिजली संकट का हल निकालने के लिए मुख्यमंत्री से करेंगे बात खट्टर। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि राज्य में बिजली संकट का हल निकालने के लिए आपस में मिलजुल कर ठोस पहल करने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि जो भी समस्याएं हैं इसके लिए नई सरकार के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बात करेंगे। उन्होंने मीडिया के सामने केंद्र की ओर से हर संभव मदद को लेकर आश्वस्त किया है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर मंगलवार को रिम्स में पावर ग्रिड द्वारा तैयार 310 बेड के आश्रय गृह के उद्घाटन कार्यक्रम में बोल रहे थे।
रांची के बेड़ो में बस पलटने से 18 लोग जख्मी। रांची के बेड़ो में यात्रियों से भरी बस पलट गई है, जिसमें 18 लोग घायल हो गए। सभी को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। घटना बेड़ो थाना क्षेत्र के पावर ग्रिड के समीप की है। बता दें, रांची गुमला मुख्य मार्ग पर अमर नामक यात्री बस पलट गई, जिसमें डेढ़ दर्जन लोग जख्मी हो गए। बताया जा रहा है कि यह हादसा एक राहगीर को बचाने के चक्कर में हुआ है। हादसे की जानकारी मिलते ही लोगों की भीड़ जुट गई है। पुलिस भी घटनास्थल पर पहुँची और सभी घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बेड़ो पहुँचाया गया है। Jharkhand में दो लाख तक कृषि ऋण होगा माफ, दीपिका। कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह ने कृषि विभाग का कार्यभार संभालने के बाद पदाधिकारियों के साथ बैठक की और टास्क दिया है। उन्होंने कहा है कि कृषि ऋण माफी योजना में दो लाख रुपए तक का ऋण माफ किया जाएगा। कृषि विभाग जल्द ही मंत्रिपरिषद के लिए प्रस्ताव तैयार करे। कृषक मित्रों का मानदेय भी एक हजार रुपये से बढ़ाकर दो हजार रुपये किया जाएगा। उन्होंने विभाग को इसका भी प्रस्ताव तैयार करने का निर्देश दिया है। दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि सुखाड़ की स्थिति से निपटने के लिए भी विभाग के पास बेहतर कार्य योजना तैयार होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि उर्वरकों की ऊंची दर पर बिक्री पर रोक लगे, मृत लैम्प्स पैक्स की जगह पर नए लैम्प्स पैक्स विकसित हो। स्पष्ट कहा है कि योजना के क्रियान्वयन में शिथिलता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। झामुमो की सरकार दोबारा नहीं बनेगी, प्रतुल सहदेव। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने झामुमो की प्रेस वार्ता पर पलटवार करते हुए कहा है कि राजनीतिक मृत्यु सैया पर पड़े लोग दिन में बड़े बड़े सपने देख रहे हैं। प्रतुल ने कहा है, इस सरकार ने बेरोजगार, किसान, महिला, युवा, मध्यम वर्ग सबको ठगा है। ये सभी गलत निर्णयों व भ्रष्टाचार के शिकार हुए हैं। यह सरकार अब दोबारा सत्ता में नहीं आएगी। वैसे भी एनडीए को पिछले लोकसभा चुनाव में बावन विधानसभा सीटों पर बढ़त मिली थी, वहीं सत्ताधारी गठबंधन सत्ताईस सीटों पर सिमट गया था। प्रतुल ने कहा है कि इस सरकार पर बाबूलाल मरांडी का खौफ हमेशा सिर चढ़ बोलता है। इन लोगों को सोते जागते बाबूलाल की याद आती है, क्योंकि इनको पता है बाबूलाल मरांडी की अध्यक्षता में भाजपा गठबंधन आगामी विधानसभा चुनाव में बड़ी जीत की ओर अग्रसर हो रही है। ध्वनि प्रदूषण रोकने के लिए क्या कार्रवाई हुई कोर्ट। Jharkhand हाई कोर्ट के chief justice doctor B R Sarangi व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में रांची में बढ़ते ध्वनि प्रदूषण पर रोक लगाने की मांग को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि इस मामले में अब तक क्या कार्रवाई की है और आगे इसको रोकने को लेकर क्या कदम उठाए जाएँगे। अदालत ने कहा है कि इस मामले में जनता से ही शिकायत करने को क्यों कहा जा रहा है, जब इसको लेकर पूर्व से नियम है और कोर्ट ने भी आदेश दिया है तो इसका पालन क्यों नहीं किया जा रहा है। ध्वनि प्रदूषण पर रोक लगाकर सरकार का दायित्व है। मामले की अगली सुनवाई एक सप्ताह बाद होगी।
हफीजुल हसन के खिलाफ चुनाव आयोग पहुंची भाजपा। भाजपा ने मंत्री हफीजुल हसन के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत की है। भाजपा के विधि प्रकोष्ठ के सुधीर श्रीवास्तव के नेतृत्व में पहुंची टीम ने मंत्री हफीजुल हसन की सदस्यता रद्द करने की मांग की है। सुधीर श्रीवास्तव ने कहा है कि जिस प्रकार असंवैधानिक तरीके से मंत्री पद की उन्होंने शपथ ली, उससे न तो वे अभी तक मंत्री हैं और न ही वो कोई आदेश जारी कर सकते हैं। शपथ का नियम है कि वो अंग्रेजी, हिंदी या किसी भारतीय भाषा में होनी चाहिए, परंतु हफीजुल हसन ने भारतीय भाषा का प्रयोग नहीं किया। प्रतिनिधिमंडल ने मांग की है कि जिस प्रकार के शब्द हफीजुल हसन ने प्रयोग किए हैं और असंवैधानिक तरीके से शपथ ली है, उससे उनकी विधानसभा की सदस्यता रद्द हो। प्रतिनिधिमंडल में संजय चौधरी भी शामिल थे। धन्यवाद।